तो आज की वीडियो में समझेंगे हेंड प्रोटेपर्स के बारे में साधी साथ खोल कर देखेंगे इस बॉक्स को कैसे अरेंज होकर आते हैं, कैसे आप इसको आइडेंटिफाइ कर सकते हैं तो हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ डॉक्टर हरीशंकर सोनी वे डॉक्टर कलपेश चंद्रवनसी और आप देख रहे हैं इजी डेंटिस्टे तो चलिए समस्ते इसको तो थोड़े से हाइलेट्स पहले इसके देख लेते हैं और ये हैंट प्रोटेपर्स की हम बात कर रहे हैं जो मेनुली हम RCT के लिए यूज़ करते हैं रोटरी प्रोटेपर्स के बारे में अगर आप जानना चाते हैं तो उसके उपर भी वीडियो बनाया हुआ है वो आप डिस्क्रिप्रिशन में जाकर लिंक से देख सकते हैं तो चलिए हैंट प्रोटेपर्स के भी बात करते हैं तो pro tapers introduced by D. Clef Raddle, Dr. Johan West, Ben John and Dr. Perre इन्होंने introduce किया था सबसे पहले pro tapers means progressively taper जितने भी instrument इसमें है यह progressively taper होते हैं हर fluids में इनका taper change होते जाता है और जो यह taper design होता है it improves flexibility and cutting efficiency of instrument अगर pro tapers के cross section की बात करें तो यह triangular cross section इसका होता है and proteper system में 3 shaping और 3 finishing file होती है 6 files ही इसमें होती है 3 finishing और 3 shaping files तो यह होगया इसकी general information तो अब इसको खोल कर देखते हैं कैसे इसको identify करना है तो ऐसे packing में आते हैं चलिए इसको खोल कर देखते हैं यहाँ पर size लिखे हुए है SX, S1, S2, F1, F2 and F3 तो जो यह 3 है SX, S1, S2 यह हमारी shaping files है जैसा हमने समझा and F1, F2 and F3 जो है वो finishing file है तो इनका identification देख लेते हैं जो SX है जनरली golden color का hub इसका होता है जो पर orange दिया हुआ है इसके बाद S1 जो है उसका hub जो होता है purple color का S2 white color F1 yellow color F2 red and F3 है वो blue color night eye material के यह बने होते है तो सबसे पहले SX की बात करें तो उनके fluids से आप देख लीजिए जैसे हम progressively taper की बात कर रहे थे यह ऐसे taper होते है हर एक fluids में जाकर यह taper होते जाता है लाश्ट तक तो SX का use हम canal opening को, canal orifices को बड़ा करने के लिए करते हैं जैसे हम GJ drills का use होता है वही का SX हमारा करता है फिर जो S1 है यह हमारे coronal part को prepare करता है जो root होती है हमारी root के coronal part को prepare करता है इसके बाद जो S2 है यह prepare करता है roots के middle part को जो हमारी canal है उसके middle part को यह prepare करता है फिर फिनिशिंग के लिए हम F1, F2 और F3 फाइल का यूज करते हैं अब X तर तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं लेक्स्ट वीडियो में अगर वीडियो पसंड आया हो तो लाइक कर दें शेर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सकाइब जरू कर दें थैंक यू फ्रेंट